हेलो एवरीवन, तो करेंट अफेयर्स के ऊपर मैंने ये वीडियो बनाया है आप लोगों के लिए। आप में से कई ने काफ़ी दिनों से रिक्वेस्ट छोड़ रखा था मेरे पास कि करेंट अफेयर्स के ऊपर कंफ्यूजन आपका क्लियर कर दिया जाए, है ना। तो उन्हीं में से मैंने कई सारा क्वेश्चन सेलेक्ट किया है और उसी के ऊपर ये वीडियो बनाया है, ठीक है। इसमें न्यूज़पेपर से रिलेटेड आपका कन्फ्यूज़न, मैगजीन्स को लेकर के आपका कन्फ्यूज़न, या फिर कितने मंथ्स का कवर करना चाहिए, एक्चुअली में क्वेश्चन किन मंथ्स से ज़्यादा पूछा जाता है, ये सब का एनालिसिस आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। और वीडियो अंत होते होते आपका सारा कन्फ्यूज़न क्लियर हो जाएगा सोर्सेज को लेकर के और इन सारे सवालों को लेकर के जो करेंट अफेयर्स से रिलेटेड आपके मन में उठ रहे होंगे, ठीक है। तो जैसा कि विभिन्न सोर्सेज से खबर मिल रहा है कि मे बी मई के महीने में एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा सकता है और इस महीने फॉर्म जो है आपका फिलअप हो सकता है। तो ऐसे में जबकि आपके पास बस दो तीन महीने का टाइम बचा है, अब समय है रिवीजन का, और अगर नई चीज़ पढ़ा हुआ है तो भी सही चीज़ पढ़ने का ये समय है, है ना। इस ये टाइम ऐसा नहीं है कि आप मिसगाइड हो या गुमराह हो जाएं अपना पढ़ाई में, ठीक है। तो इसीलिए आइए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि इसमें क्या है। तो देखिए, करेंट अफेयर से रिलेटेड इसका इम्पोर्टेंस समझने के लिए यह कितना महत्वपूर्ण है, इसके लिए आप देखिए कि क्वेश्चंस जो है कितना पूछा जाता है। अब जैसे देखिए छठी JPSC का बात करते हैं तो छठी JPSC में आपको मालूम है सिलेबस वही है जो अभी हमारे पास है। तो आप देखिएगा कि लगभग पंद्रह क्वेश्चन जो है वो दिया हुआ है, डेजिग्नेटेड है कि पूछा जाएगा करेंट अफेयर्स से। बट एक्चुअली में देखिए कि लगभग सत्ताईस क्वेश्चन पूछा गया था जो कि करेंट अफेयर्स बिल्कुल नहीं था, लेकिन करेंट इशूज़ से रिलेटेड ज़रूर था। पॉइंट मेरा ये है कहने का, करेंट अफेयर्स आप जितना सोचते हैं उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। आप सोच रहे हैं लगभग सौ क्वेश्चन में सत्ताईस क्वेश्चन जो है आपका लगभग लगभग करेंट जैसा ही पूछा गया था, ठीक है। यानी लगभग वन थर्ड रख लीजिए, थोड़ा सा एक दो क्वेश्चन छोड़ दिया जाए तो, है ना। तो करेंट अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। उसी तरह फिफ्थ JPSC में भी देखिए लगभग पच्चीस क्वेश्चन पूछा गया था करंट से। उसके पहले का चूँकि पैटर्न अलग था तो वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है हमारे लिए, है ना। फिफ्थ JPSC में भी पैटर्न अलग था, बट then चलिए चूँकि करंट अफेयर ये थोड़ा रिसेंट एग्ज़ाम है, दो हज़ार तेरह चौदह का ही एग्ज़ाम है, तो इसको हम लोग फिर भी रेफरेंस मान सकते हैं। तो पॉइंट ये है कि करंट अफेयर्स आपका सोच से कई ज़्यादा गुना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इसीलिए करंट अफेयर्स को लेकर के कोई कोताही नहीं बतर बरतना है और बिल्कुल डायरेक्टेड स्टडी करना है, मिसगाइड नहीं होना है, ठीक है। तो आज मेरा वही मकसद है कि आप मिसगाइड होने से बच सकें।
और अब देखिए टॉपिक्स देखते हैं कि आखिर किन मंथ्स से क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। तो इसमें हम लोग सिक्स्थ JPSC को थोड़ा रेफरेंस के रूप में देखेंगे। इसके अलावा हाल ही में एक महीने पहले सिक्सटी सिक्स्थ बीपीएससी भी कंडक्ट हुआ था, जो कि JPSC तो हुआ नहीं है पिछले पाँच साल से, तो हमारे पास ज़्यादा रेफरेंस नहीं है, तो हम लोग उसका भी क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है ना। बगल का हमारा राज्य है, काफ़ी कुछ एक दूसरे से भी प्रभावित होता है ये सब एग्ज़ाम में, है ना। तो देखिए सिक्स्थ JPSC का यही वो पंद्रह क्वेश्चन है जो कि डेजिग्नेटेड था कि करंट अफेयर से आएगा। मैंने वहाँ पर सत्ताईस क्वेश्चन आपको बताया, लेकिन वो सब था कि दूसरे टॉपिक्स में घुसाया हुआ था करंट अफेयर्स, है ना। आपका इकोनॉमी का टॉपिक हो गया या फिर सेक्शन एच वाला जो मैं अपने चैनल पे कवर कर रहा हूँ उसमें काफ़ी करंट अफेयर्स पूछा गया था, या करंट इशूज़ से रिलेटेड क्वेश्चन बनाया गया था। तो उसको नहीं बात करते हैं अभी, सिर्फ उन पंद्रह क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि खासकर करंट अफेयर्स के रूप में ही चिन्हित किया हुआ है आपके सिलेबस में, ठीक। तो ये यही वो पंद्रह क्वेश्चन था जो पिछली बार पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पर तेरह देखकर कंफ्यूज मत होइएगा, रियो ओलंपिक्स यहाँ पर थ्री क्वेश्चंस आप देख रहे हैं, है ना। तो देखिए जनवरी से एक क्वेश्चन आया था, अप्रैल के महीने से चार क्वेश्चन आया था, जून से एक क्वेश्चन था, अगस्त से आपका चार क्वेश्चन था और सितंबर के महीने से आपका तीन क्वेश्चन था। Four three seven one eight four twelve और वन थर्टीन। चूँकि रियो ओलंपिक से थ्री क्वेश्चन था तो यहाँ पर अगस्त में दो और जोड़ दीजिए, ओके। तो यानी आप समझ पा रहे हैं कि एग्ज़ाम जो आपका हुआ था वो दिसंबर के महीने में हुआ था, ठीक है। बट जो मैक्सिमम क्वेश्चन आया वो आया आपको अप्रैल से लेकर सितंबर के बीच का, ठीक है। तो लगभग नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन आपका जो है सितंबर से अप्रैल, ठीक है, यानी अप्रैल से सितंबर के बीच से आया। इसको अभी आगे भी हम लोग एलाबोरेट करेंगे, बट एटलीस्ट आपको अब आइडिया लगना शुरू हो गया होगा कि किस महीने से ज़्यादा क्वेश्चन आता है, यानी एग्ज़ाम जिस महीने कंडक्ट कराया जा रहा है उसके कितना पीछे आपको जाना पड़ेगा करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए, ठीक है। तो मंथ वाइज अगर देखा जाए तो देखिए यहाँ पर एग्ज़ाम हुआ था आपका दिसंबर में, है ना, और मैक्सिमम जो क्वेश्चन आया नाइन्टी परसेंट वो यहाँ से आया, यानी कि अप्रैल से लेकर सितंबर के बीच, ठीक है। यानी दिसंबर से लगभग आठ महीने पहले आप चले जाइए और इसके बाद एक महीने इधर छोड़ दीजिए, तो उतना आपको करंट अफेयर्स कवर करना चाहिए आइडियली, ठीक है। दूसरे एग्जाम्स में भी ऐसे ही होता है या फिर दूसरे कमीशंस के एग्ज़ाम में भी। जैसे कि आपको एग्जाम्पल के तौर पर मैं दिखाता हूँ, देखिए अच्छा, सिक्सटी सिक्स बी पी एस सी का क्वेश्चन देखने से पहले आपको मैं ये वाला स्लाइड भी दिखा देता हूँ जिसमें कि आपको समझ में आएगा कि दूसरे टॉपिक्स के लिए भी करंट अफेयर्स कैसे इंपॉर्टेंट है। तो देखिए जो सेक्शन एच है उसमें स्पोर्ट्स का एक सेक्शन है। तो देखिए दीपिका पल्लिकल से क्वेश्चन पूछा था और दीप सेन गुप्ता से क्वेश्चन पूछा था कि किस खेल से संबंधित है। ये दोनों उस समय काफ़ी न्यूज़ में रहते थे, ठीक है ना। दीपिका पल्लिकल भी वो पद्मा अवार्ड्स उनको मिला था एक दो साल पहले, 2016 में हमारा एग्जाम हुआ था ना, तो शायद 2014 में इन्हें मिला था। उसी तरह उसी तरह दीप सेन गुप्ता भी काफ़ी न्यूज़ में रहते थे, ये चेस प्लेयर थे।
उस टाइम तो चेस से संबंधित है, तो उनसे ये क्वेश्चन पूछा गया था। ये भी जो है उस उन दिनों किसी टूर्नामेंट्स की वजह से न्यूज़ में रहा करते थे। तो आप देख सकते हैं कि लगभग इसको मैं करंट ही मानूंगा, करंट नहीं तो एटलीस्ट कंटेम्प्रेरी, ठीक है ना। कुछ भी आर्बिट्ररी सा क्वेश्चन नहीं दे देता है, ठीक है। कुछ पार्टिकुलरली न्यूज़ में जो चल रहा होता है उसी बेसिस पर क्वेश्चन सेट किया हो रहता है। उसी तरह देखिए वेब पोर्टल डीएससी नेट के बारे में पूछा गया था, है ना। तो ये भी रिसेंट पोर्टल ही था उसके विषय में। और मैंने एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट वाला जो टॉपिक है आपका प्रीलिम्स के सिलेबस में, ठीक है, साइंस वाला पोर्शन में एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट, मैंने अपने पीटी के वीडियो में भी आपको बताया है कि इस पोर्शन के लिए करंट अफेयर्स पर थोड़ा नज़र रखिएगा। एग्रीकल्चर के फील्ड में जो भी करंट अफेयर्स चल रहा है उस पर ज़रूर नज़र रखिएगा। जैसे देखिए ये पूछा हुआ था इस सेक्शन से, है ना। हो सकता है इस बार कुसुम पूछ दे आपसे, ठीक है, कुसुम किस चीज़ से रिलेटेड है, कुसुम स्कीम जो है गवर्नमेंट का, है ना, तो एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी के ही फील्ड से रिलेटेड है ये भी। तो इस तरह से आपको पढ़ाई करना है कि जो आपका टॉपिक्स, दूसरा टॉपिक्स जो आप पढ़ते हैं अपना सिलेबस में, उन टॉपिक्स में भी जो करेंट इश्यूज़ हैं उस पर आपको ज़्यादा नज़र रखना है, ठीक है ना। दस साल बीस साल पीछे जाने से बेहतर है कि उस टाइम क्या हुआ था, बिल्कुल इतिहास उसका पढ़ने से बेहतर है कि उसमें रिसेंटली क्या कुछ हुआ है, इस पर आप ज़्यादा ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसी तरह देखिए cashless economy, first country to have cashless economy, ये भी क्वेश्चन आया हुआ था। तो आप समझ रहे हैं 2016 में डीमोनेटाइजेशन हुआ था, तो काफ़ी ज़्यादा कैशलेस इकोनॉमी का बात चलता था उस टाइम। तो देखिए first country to have cashless economy पूछ दिया, करंट ही माना जाएगा इसको। उसी तरह राजीव आवास योजना उस उन दिनों 2013 में इसका एक्सटेंशन किया गया था, तो ये भी काफ़ी न्यूज़ में रहता था, तो पूछ दिया गया था। हालांकि इसको गवर्नेंस में हम रखेंगे, ये प्योरली करंट अफेयर्स नहीं था, बल्कि आपका पीटी का पेपर वन में जो गवर्नेंस वाला पार्ट है उसमें आप रख सकते हैं। उसी तरह देखिए यूएन का 2016 का थीम क्या था, वो क्वेश्चन आपको यहाँ पर पूछा हुआ है। तो अगेन ये क्वेश्चन है आपका international organisation section H paper one, लेकिन यहाँ पर देखिए करंट अफेयर्स जैसा ही क्वेश्चन आपको पूछा हुआ है। हो सकता है इस बार पूछ दे कि आईएमएफ का लेटेस्ट मेंबर कौन है, जैसे लेटेस्ट मेंबर ऑफ यूनेस्को पूछा था, ये भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का प्रश्न है, लेकिन देखिए इसमें भी करंट क्वेश्चन जैसा पूछा है, कुछ थ्योरी जैसा नहीं पूछा आपसे कि कितना मेंबर है, कौन चेयरमैन है, ये सब नहीं, लेटेस्ट मेंबर पूछ दिया। हालांकि उसका लेटेस्ट मेंबर शायद 2011 में ही हुआ था। लेकिन जब ये सब चीज़ आप पढ़ते हैं और एग्ज़ाम हुआ था 2016 में, तो सोच लीजिए कि ये पाँच साल बाद आपसे ये क्वेश्चन पूछ रहा था। पॉइंट ये नहीं है कि आपको दस साल पहले जा कर के हर चीज़ पढ़ना है, पॉइंट ये है कि जो चीज़ आप पढ़ रहे हैं, जो सिलेबस में आपका टॉपिक दिया हुआ है उसका आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो उस टॉपिक में रिसेंटली क्या हुआ है वो जानना ज़्यादा ज़रूरी है। ये मेरा पॉइंट है यहाँ पर। उसी तरह देखिए हिस्ट्री तक से नहीं छोड़ा करंट अफेयर्स। अब क्या है, हड़प्पन साइट पूछा है आपसे, बिगेस्ट हड़प्पन साइट, ये भी कोई आ, इसको आप हिस्ट्री में रखेंगे या करंट में रखेंगे। ये एक्चुअली 2014 में दो नया साइट एक्सकेवेट हुआ था, उसके बाद जो है राखी गढ़ी जो है वो सबसे बड़ा साइट के रूप में उभर कर सामने आया था। तो ये 2014 के आसपास काफ़ी न्यूज़ में रहा था, लेकिन 2016 में हमारा एग्ज़ाम हुआ था, फिर भी ये क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। उसी तरह नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 का, नेशनल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी 2011 का है, ठीक है। दीप सेन गुप्ता के बारे में बात कर ही लिए। एनएचआरसी का प्राइस 2016 का है। देखिए ये ह्यूमन राइट्स का टॉपिक है, लेकिन इसमें भी उस साल किसको प्राइज़ मिला था ह्यूमन राइट्स कमीशन की तरफ से, वो पूछा गया था। तो पॉइंट आप मेरा समझ रहे होंगे कि जो आप दूसरे टॉपिक्स पढ़ते हैं उसमें भी करंट अफेयर्स जैसा जो टॉपिक्स आपको मिलता है उसमें ज़्यादा ध्यान देने का ज़रूरत है, है ना। तो करंट अफेयर्स जब आप जो भी मैगजीन चैनल जैसे भी आप करंट अफेयर्स पढ़ाई कर रहे हैं, जब भी आपको कोई ऐसा टॉपिक मिलता है जो आपके दूसरे जैसे पॉवर्टी से रिलेटेड कुछ करंट अफेयर्स आ गया, अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड कुछ करंट अफेयर्स आ गया, तो ये सब आपका टॉपिक्स है, बिल्कुल सिलेबस में लिखा हुआ है पॉवर्टी, एम्प्लॉयमेंट वगैरह। तो जब ये सबसे रिलेटेड करंट अफेयर्स आता है तो उस पर आपको ज़्यादा फोकस करने का ज़रूरत है, ठीक है। तो आई थिंक कि आपको आइडिया लग रहा होगा अभी कि करंट अफेयर्स में कैसे कैसे क्वेश्चन बढ़ जाता है, सिर्फ उतना ही नहीं रहता है जितना कि आप सिलेबस में देख रहे हैं, ठीक है। तो I I hope I made myself clear. तो इसीलिए करंट अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ना सिर्फ पंद्रह क्वेश्चन बल्कि उस बल्कि उसके अलावा भी काफ़ी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अच्छा, अब सिक्सटी सिक्स बीपीएससी का करंट अफेयर्स का आप क्वेश्चन देखिए तो इससे आपको अगेन मंथ का अंदाज़ा मिलेगा कि क्वेश्चंस जो है किन मंथ से ज़्यादा पूछा जाता है। ये दिसंबर में एग्ज़ाम लिया गया, जस्ट एक महीने पहले अभी, ठीक है, दिसंबर 2020 में एग्ज़ाम हुआ है। अब देखिए इसमें क्वेश्चंस कहाँ से आ रहा है, तो जून से दो क्वेश्चन लग रहा है, जुलाई से एक क्वेश्चन है, है ना, उसके बाद अगस्त से तीन चार क्वेश्चन है, उसके बाद देखिए सिर्फ सितंबर से क्वेश्चन भरा हुआ है। हालांकि इसमें बीपीएससी में लगभग तीस क्वेश्चन जो है वो करंट अफेयर्स से पूछा जाता है, इसलिए ज़्यादा है। तो देखिए सितंबर के महीने का करंट अफेयर्स भरा पड़ा है, देखिए खाली सितंबर का ही है। उसके बाद फिर अक्टूबर है, काफ़ी सारा करंट अफेयर्स अक्टूबर से रिलेटेड है, है ना, इधर भी अक्टूबर से ही रिलेटेड है। तो अब देखिए एग्ज़ाम हुआ था बीपीएससी का यहाँ दिसंबर में, ठीक है, दिसंबर के महीने में एग्ज़ाम हुआ था, और जो पूरा का पूरा करंट अफेयर्स है लगभग वो आपको यहाँ से पूछा गया, यानी जून से लेकर के अक्टूबर के महीने का, यानी एग्ज़ाम वाले मंथ से लगभग छः महीने पहले से। और हमने JPSC वाले में देखा था कि एग्ज़ाम के महीने से लगभग आठ महीने पहले से, एक क्वेश्चन जनवरी से था, उसको अगर छोड़ दिया जाए तो लगभग आठ महीने पहले से लेकर के और एक महीने पहले तक का क्वेश्चन पूछा हुआ था। तो आई होप कि आपको अब ये चीज़ क्लियर हो रहा होगा थोड़ा-थोड़ा कि एक साल जब पढ़िए, सारा पढ़ना है लगभग एक साल का करंट अफेयर्स, उसमें मैं आपको मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जब बात आता है रिवीजन का, जब बात आता है कि अब दो मई को अगर आपको एग्ज़ाम लिखना है JPSC PT, और आप अप्रैल के अंतिम सप्ताह में अब सोच रहे हैं आपकी क्या रिवीजन करें, तो आपका पहला प्रायोरिटी ये होना चाहिए, ठीक है।
अब इसका मतलब ये नहीं कि अप्रैल से अक्टूबर का आप करंट अफेयर्स पढ़ने लगिए। पॉइंट मेरा ये है यहाँ पर कि अगर आपका एग्ज़ाम मई में होता है, ठीक है ना, मई के महीने में आपका एग्ज़ाम होता है इस साल, तो इससे आप आठ महीने पहले चले जाइएगा, ठीक है, और इससे एक महीने पहले तक का आप एटलीस्ट पूरा कंप्लीट कर लेंगे, यानी मार्च तक का, जनवरी फरवरी मार्च, ठीक है, जैन फेब मार्च आपका 2021 का होगा कंप्लीट पूरा, और 2020 में आप दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर, सितंबर और अगस्त, सेफ साइड रहने के लिए आप इतना, तो ये आपका प्रायोरिटी होना चाहिए अगस्त से लेकर के मार्च तक, ठीक है, अगस्त 2020 से लेकर के मार्च 2021 तक ये आपका प्रायोरिटी होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास एक दिन अब समय बचा है, आपको दो मई को एग्जाम देना है और एक मई को आप सोच रहे हैं कि करंट अफेयर्स एक बार रिवाइज कर लेते हैं, तो आपको ये रिवाइज करना है, ये, ठीक है ना। एनालिसिस करने का यही फ़ायदा होता है कि आपको समझ में आता है कि एक्चुअली में इम्पॉर्टेंट क्या है। आखिर पुराना देख करके ही तो इंसान सारा एल्गोरिदम बनाता है अपना, ठीक है। तो इसीलिए पढ़िए एक साल का लगभग, आपका मई में एग्ज़ाम होने वाला है, तो आप पिछले समर से, ठीक है, यानी कोविड का लॉकडाउन जब से हुआ, आप लगभग वहाँ से करंट अफेयर्स पढ़िए, लेकिन एट लास्ट जब आपको रिवाइज़ करना होगा, जब आपको फोकस करना होगा, ठीक है ना, तो आप कोशिश कीजिएगा कि अगस्त 2020 से मार्च 2021 तक का करंट अफेयर्स, जो ये बीच का जो ये सात महीना है, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी में से आने का संभावना रहेगा एज पर पास्ट एक्सपीरियंस, यानी कि पिछला अनुभव को अगर देखा जाए तो JPSC का भी एज वेल एज दूसरे कमीशंस के भी एग्ज़ाम का, ठीक है। तो यहाँ पर भी मैं समझता हूँ कि आपको एटलीस्ट टाइम फ्रेम से रिलेटेड क्लियर हो गया होगा कंसेप्ट कि कितने महीने का करंट अफेयर्स आपको आइडियली बिल्कुल एकदम टाइट करके जाना है, एकदम लीक प्रूफ होना चाहिए, ठीक है। बाकी आपको पढ़ना लगभग एक साल का करंट अफेयर्स होता है, उसमें कोई दो मत नहीं है, ठीक है, क्योंकि इक्का दुक्का क्वेश्चन आते ही रहता है, आप एफोर्ड नहीं कर सकते हैं, इतना ज़्यादा कंपटीशन है कि आप एफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि कुछ छोड़ के चले जाएं और सिंपली जो एनालाइज किए हैं वैसा ही पढ़ लें, ठीक है। लेकिन ज़्यादा फोकस इस पर रखना है, मैं फोकस की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ज़्यादा टाइम देने की बात कर रहा हूँ। ओके, अब तो मंथ्स आप लोगों को समझ में आ गया कि मंथ क्या था, हमारे करंट अफेयर्स का फोकस क्या रहेगा। अब बात करते हैं हम लोग टॉपिक्स के ऊपर कि आखिर टॉपिक्स क्या पढ़ना चाहिए। देखिए टॉपिक्स को लेकर के बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है लोगों में। सबसे पहली बात कि कोई भी जो करंट अफेयर्स मैगजीन बनाया गया है वो आपके JPSC के लिए नहीं बनाया गया है। खास करके पेपर वन में आप जब international and national current affairs जब आप पढ़ते हैं तो आपको ये सोचकर नहीं बनाया गया है कि JPSC, वो हर चीज़ को टारगेट करता है। वो UPSC, BPSC, SSC, railway, group D, C, B, F, G, H, सारे को वो टारगेट करता है, ठीक है। तो इसीलिए आपको जो है इसमें सेलेक्टिव होना पड़ेगा, ठीक है। आपको समझना पड़ेगा कि आपका रिक्वायरमेंट क्या है। ये समझ आता है पास्ट ईयर क्वेश्चंस बनाने से, ठीक है। जब आप पास्ट ईयर क्वेश्चंस बनाते हैं तब आपको ये समझ डेवलप होता है। अगर आपको ये समझ डेवलप नहीं है तो यकीन मानिए आप करेंट अफेयर्स एक समंदर है जिसमें आप आसानी से खो जाइएगा, मिसगाइड हो जाइएगा, ठीक है ना, गुमराह हो जाइएगा और अंत में एग्जाम में आपका बहुत क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए कोशिश कीजिए कि आ, सही चीज़ पढ़िए। करंट अफेयर्स में भी एक से एक चीज़ दिया रहता है आजकल, ठीक है। आ, कोई भी पॉपुलर पॉपुलर करंट अफेयर्स में भी जो मैगजीन आप खरीद लेते हैं मार्केट से, उसमें भी तो वो सिर्फ आपके एग्जाम के लिए नहीं बनाया हुआ है। देखते नहीं ऊपर में हर चीज़ लिखा होता है, यूजफुल फॉर एसएससी, जेई, ये वो सारा एग्ज़ाम का नाम लिख देगा वो, ठीक है, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी। तो उपयोगी तो है, I agree, आपको पढ़ना भी है वही मैगजीन्स, लेकिन आपको सेलेक्टिव होना पड़ेगा। आपको पता होना चाहिए कि कौन सा इस मैगजीन में करंट अफेयर्स मेरे काम का है और कौन सा मेरे बेकाम का है, यानी मेरे काम का नहीं है। तो आइए उसी पे अब बात करते हैं। तो देखिए आपका जो सिक्स्थ JPSC का जैसे अब बात करते हैं, तो देखिए स्पोर्ट्स से तीन क्वेश्चन आया था आपका, है ना, मिलिट्री एक्सरसाइज से एक क्वेश्चन था, इंटरनेशनल अफेयर समिट्स ऑर्गेनाइजेशन, ये किसी भी पब्लिक सर्विस कमीशन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही रहता है। आपको मैं अभी दूसरा एग्जाम्पल भी दूंगा, ठीक है। अवार्ड से तीन क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट रिपोर्ट, सर्वे वगैरह, इंडेक्स वगैरह जो निकलते रहता है उससे एक क्वेश्चन था, एक डिफेंस से था, एक स्कीम से था, ठीक है। तो यही पंद्रह क्वेश्चन जो था आपका कोर करंट अफेयर से पूछा गया था, ठीक। तो आप देखिए कि ये सब क्वालिटी क्वेश्चंस था, ठीक है ना, कुछ भी आर्बिट्ररी नहीं था, ठीक है, कि फलाने प्राइवेट बैंक के एमडी कौन नियुक्त हुए हैं, है ना, अब फलाने प्राइवेट कंपनी की नई सीईओ कौन है। आप समझ रहे हैं मेरा पॉइंट क्या है कहने का। जब आप करंट अफेयर्स पढ़ते हैं तो फिल्टर करना सीखिए कि आपके काम का क्या है, है ना, कुछ भी आर्बिट्ररी मत पढ़ा कीजिए, है ना। भारत का कौन सा व्यक्ति पाँच सौवां रैंक लाया है ऑस्ट्रेलिया में, ये सब नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। मानते हैं वो एक इम्पॉर्टेंट अचीवमेंट हो सकता है, लेकिन आपके एग्ज़ाम के लिए वो इम्पॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो बहुत ऑब्वियस सा है कि ये सब आ सकता है, वही सब आपको पढ़ाई करना है। अननेसेसरी के स्टफ से दूर रहिए, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सा टॉपिक्स पे आपको फोकस करना है। Sports, military exercise, international affairs, summit organisation, awards, important report, surveys, defence scheme, इन सब चीज़ों पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। सिमिलरली सिक्सटी सिक्स बीपीएससी में भी देखिए सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल अफेयर्स, समिट्स, ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह, उसी तरह इंपॉर्टेंट रिपोर्ट सर्वे से तीन क्वेश्चन है, अवार्ड्स से तीन क्वेश्चन है, इंटरनेशनल से छः क्वेश्चन है, स्पोर्ट्स से चार क्वेश्चन है, डिफेंस से तीन है, स्कीम से एक क्वेश्चन है। तो आप देख रहे हैं काफ़ी सारा क्वेश्चन, लगभग बीस क्वेश्चन पूछा हुआ है सिर्फ आपको इन्हीं चारों पांचों सेक्शन से, ठीक है ना। तो ये सब सेक्शन जो है आपको ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। अगर आप दूसरा पहला से पांचवा JPSC का भी बात करें तो उसमें भी आप देखिए छः क्वेश्चन फर्स्ट JPSC में करंट अफेयर्स जैसा था, उसमें से चार जो है आपको वो इन्हीं सेक्शन से था, स्पोर्ट्स अवार्ड, इंटरनेशनल और डिफेंस से। उसी तरह सेकेंड JPSC में आउट ऑफ टेन क्वेश्चन छः जो है लगभग आपको इन्हीं टॉपिक से था। यहाँ तो दो करंट अफेयर्स था, दोनों इन्हीं टॉपिक से था। यहाँ पर तीन करंट अफेयर्स आउट ऑफ फाइव जो है इन्हीं टॉपिक्स से था, ठीक है। यहाँ पर twenty current affairs out of twenty five जो है बस इन्हीं टॉपिक्स से था। तो आप समझ रहे हैं कि इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट और अच्छे अच्छे क्वालिटी करंट अफेयर्स पूछे जाते हैं, ना कि कुछ भी बस करंट अफेयर्स के नाम पर आप पढ़े जा रहे हैं, ठीक है। तो I guess कि अब अभी आप थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे जो मैंने आपको इनिशियल स्क्रीन पे डिस्प्ले किया था क्वेश्चंस का कि मैगजीन्स को कैसे पढ़ना है और क्या पूरा पढ़ना चाहिए मैगजीन्स, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये था एनालिसिस कि किन सेक्शन से ज़्यादा क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो सेक्शन जानना बहुत ज़रूरी है कि किस किस से ज़्यादा क्वेश्चन आता है और वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो अब आते हैं हम लोग अपना मुद्दा का बात पर कि कैसे क्या करना है। चार क्वेश्चन मैंने आपको डिस्प्ले किया था इनिशियली, अब उन्हीं चार क्वेश्चन पे हम बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहला हमारा क्वेश्चन था कि न्यूज़पेपर आवश्यक और पर्याप्त है क्या। इसका दोनों, दोनों का आंसर है नो, ठीक है। मैं बात कर रहा हूँ JPSC PT की, ठीक है, सिर्फ इस एग्ज़ाम की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक। इसके अलावा मेरा किसी भी बात को आप किसी दूसरे एग्ज़ाम पे या JPSC के ही मेंस या इंटरव्यू पे आप अप्लाई नहीं करेंगे। मैं सिर्फ और सिर्फ JPSC PT की बात कर रहा हूँ जो संभवतः दो मई को होने वाला है, ठीक है। चलिए अब समझते हैं। तो देखिए, न्यूज़पेपर क्या है कि एक होता है ट्रेडिशन बन जाना, ठीक है। तो ट्रेडिशन बन गया क्योंकि पहले क्या था कि अच्छा अच्छा न्यूज़पेपर हमारा हिंटरलैंड्स तक पहुंच नहीं पाता था, यानी कि दूर दराज गांव देहात के इलाकों में, है ना, इंटीरियर में अच्छा अच्छा न्यूज़पेपर मैगजीन्स वगैरह नहीं पहुंच पाता था। न्यूज़पेपर ही एकमात्र साधन था। इनफैक्ट मैगजीन्स नहीं पहुंच पाता था, न्यूज़पेपर फिर भी पहुंच जाता था, ठीक, एक दिन दो दिन डिले करके, लेकिन आता था न्यूज़पेपर। तो न्यूज़पेपर जो है, न्यूज़पेपर पे ही फोकस होता था। किसी भी एग्ज़ाम्स वगैरह हो रहा है तो न्यूज़पेपर वगैरह काफ़ी इंपॉर्टेंट होता था उस टाइम, क्योंकि वही एकमात्र साधन था हर एक तरह का स्टूडेंट को समझने का, क्योंकि हर तरह के स्टूडेंट्स के पास हर मॉडर्न मैगजीन्स नहीं हुआ करता था उस टाइम, ठीक है। तो क्वेश्चन वगैरह भी वैसे ही सेट किया जाता था जो न्यूज़पेपर को ज़्यादा रिफ्लेक्ट करता था। अभी भी मैं ये नहीं कहता हूँ कि न्यूज़पेपर से क्वेश्चन नहीं आता है, क्वेश्चन न्यूज़पेपर से ही आता है। आखिर करंट अफेयर्स वगैरह रेडी तो न्यूज़पेपर से ही किया जाता है, अलग अलग मैगजीन से ही रेडी किया जाता है हमारा जो न्यूज़ करंट अफेयर्स मैगजीन्स वगैरह बनता है मंथली, ठीक है। पॉइंट बस इतना है कहने का कि देखिए अब कंपटीशन बढ़ गया है पहले की तुलना में, ठीक है ना। एक एक सीट के लिए पाँच पाँच छः छः हज़ार स्टूडेंट के बीच कंपटीशन होता है।
खास करके ये सब एग्ज़ाम्स में, ठीक है ना, पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्ज़ाम में। तो पॉइंट मेरा ये है कहने का कि न्यूज़पेपर आप पढ़िए, रोज़ पढ़िए, न्यूज़पेपर छोड़ना नहीं है, ठीक है। न्यूज़पेपर मेंस और इंटरव्यू, इनफैक्ट मेरा मानना है कि इंटरव्यू से ज़्यादा इम्पोर्टेंट न्यूज़पेपर किसी सेक्शन के लिए नहीं है, ना पीटी के लिए ना मेंस के लिए, सब के लिए आपको मटेरियल अवेलेबल है मार्केट में, ठीक है। इंटरव्यू के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, मेंस के लिए उसके बाद, और पीटी के लिए सबसे लास्ट में। अगर आप पीटी के लिए न्यूज़पेपर से करेंट अफेयर्स चुन के बनाते हैं अच्छी बात है, लेकिन उसको सेक्शन वाइज बनाइए, ठीक है। सेक्शन वाइज करने का मतलब अवार्ड्स एक जगह आपका होना चाहिए, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड एक जगह होना चाहिए, इंटरनेशनल अफेयर्स एक जगह होना चाहिए। तो अगर आप इस तरह से बना रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर आप सब कुछ खिचड़ी कर दिए हैं तो मेरे ख्याल से वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल नहीं होने वाला है आपके लिए, और आपका काफ़ी टाइम भी कंज्यूम होता होगा रोज़ न्यूज़पेपर को इस तरह से एक्सरसाइज करने में कि मैं करेंट अफेयर्स पीटी के लिए करेंट अफेयर्स उसमें से चुन चुन कर बनाना, ये काफ़ी टीडियस एक्सरसाइज है, ठीक है। और इससे मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। मैगजीन्स, रिप्यूटेड मैगजीन्स पर आप ज़्यादा निर्भर कीजिए, वो आपके ज़्यादा काम आएगा, क्योंकि उस, क्योंकि उसमें कई सारा चीज़ का कंपाइलेशन दिया होता है जो एक जगह आपको हर चीज़ मिल जाता है, जो कि न्यूज़पेपर के साथ नहीं हो, हो पाता, आपको खुद से बनाना पड़ता है। और जितना टाइम आप उसमें इन्वेस्ट करते हैं उतना टाइम आप कुछ और काम का चीज़ पढ़ सकते थे। तो न्यूज़पेपर पढ़िए, ऑफकोर्स पढ़िए, रोज़ पढ़िए। एक कमीशन की तैयारी क्या, एक जनरल इंसान को भी रोज़ न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए, ठीक है ना। ये एक एजुकेटेड आदमी का निशानी है, तो पढ़ना ही चाहिए न्यूज़पेपर। बट उसको पीटी के लिए सोच करके मत पढ़िए, या पीटी के लिए आप उससे नोट्स बना रहे हैं, ये मुझे नहीं लगता कि इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है, क्योंकि अल्टीमेटली आप कोई ना कोई मैगज़ीन फिर पढ़ेंगे ही, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ न्यूज़पेपर के ही भरोसे एग्ज़ाम में चले जाइएगा, आप कुछ ना कुछ पढ़िएगा, और जब आप मैगजीन्स पढ़िएगा तो आप पाइएगा कि आप जो भी चीज़ पढ़ रहे थे वो सब चीज़ उसमें अवेलेबल है। तो न्यूज़पेपर में से कटिंग करके या नोट्स बना करके पीटी के लिए रखना, JPSC PT के लिए, मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा उसका कोई लाभ है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा कि पीटी के लिए न्यूज़पेपर का क्या रोल है। ओके, सेकेंड है अपना कि किस मैगजीन को फॉलो करना चाहिए। देखिए बहुत सारा मैगजीन मार्केट में अवेलेबल है, है ना। किसी भी दो अच्छे रेप्यूटेड मैगजीन को आप फॉलो कीजिए, ठीक है। कई लोगों को आदत होता है यूट्यूब पे पढ़ने का या फिर ऑनलाइन पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ने का, अच्छी बात है, बट दो सोर्स फॉलो कीजिए, ठीक। दो सोर्स इसलिए कि कई बार ऐसा होता है, हम लोगों ने कई बार देखा है कि किसी किसी मंथ का जब आप एक ब्रांड का मैगजीन खरीदते हैं और जब दूसरे ब्रांड का मैगजीन खरीदते हैं तो उसमें काफ़ी सारा टॉपिक्स जो है डिफरेंस हो जाता है, ठीक है ना, काफ़ी सारा टॉपिक्स के बीच डिफरेंस आ जाता है। तो इसलिए दो अगर आप करते हैं तो आप लगभग सॉर्टेड हैं इस चीज़ में, आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। एक मैगजीन को बेस बनाइए, ठीक है, एक मैगजीन आप बिल्कुल बेस बना लीजिए अपना, कोई भी, और दूसरा जो मैगजीन है उसको आप एज फिलर रखिए, ठीक है। उसको पलटिए, उसको एक बार जिसको कहते हैं उस पर सरसरा निगाह से उसको पलटिए, कुछ भी आपको डिफरेंट दिखता है, कुछ नया चीज़ दिखता है तो बस उसी को मार्क कीजिए, हाईलाइट कीजिए, नोट कीजिए, वट एवर यू वांट, ठीक है ना। तो ये था मैगजीन्स को लेकर के। तो अब देखते हैं कि कौन सा मैगजीन, देखिए मेरे ख्याल से स्टेट पीएससी के लिए आप प्रतियोगिता दर्पण फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा जब एग्ज़ाम आता है तो उससे पहले आप एक आध महीने पहले स्पीडी वाला जो आता है, वन लाइनर वाला, उसको आप ले सकते हैं, वो भी अच्छा होता है। घटना चक्र का भी आता है, ठीक है। तो पॉइंट यही है कि बहुत सारा आपके पास ऑप्शन है इसमें। प्रतियोगिता दर्पण ज़रूर रखिएगा। कारण मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि अब आप स्पीडी जैसा मैगजीन पढ़ते हैं तो इसमें वन लाइनर दिया होता है। यूएस ओपन में, यूएस ओपन में, ठीक है ना, मेंस सिंगल्स कौन जीता ये दे दिया है, ठीक, और इसका आंसर लिखा हुआ है वहाँ पर। कई बार आपको होता है कि आप मिस कर जाते हैं कि आपको इसमें ये भी तो जानना चाहिए था कि विमेंस सिंगल्स कौन जीता, बट वो कवर नहीं किया हुआ है। सिमिलरली कोई अवार्ड का बात कर रहे हैं, तो जब अवार्ड का बात कर रहे हैं तो इसमें क्लियरली दे देगा आपको कि बेस्ट एक्टर या बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसको मिला, ठीक है। बट ये भी तो इंपॉर्टेंट था कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसको मिला, बेस्ट डायरेक्टर किसको मिला, बेस्ट फिल्म किसको मिला। तो कई बार ये जो वन लाइनर वाला मैगजीन होता है तो वन लाइनर वाला मैगजीन आपको कंप्लीट पिक्चर नहीं दे पाता है, ठीक है। तो कंप्लीट पिक्चर पाना बहुत ज़रूरी है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको समझ में आ ही गया है कि इम्पॉर्टेंट क्या है, और इसलिए जब वैसा कोई टॉपिक्स आपको मिलता है तो कोशिश कीजिए कि उससे रिलेटेड और जानकारी जुटाने का। इसीलिए एक प्रतियोगिता दर्पण जरूर रखिए, इसमें एक्सटेंसिव दिया हुआ रहता है, किसी भी टॉपिक को अच्छे से एक्सप्लेन करके उसका पूरा डायमेंशंस कवर किया हुआ रहता है, तो इसको आप कवर कर सकते हैं। और अगर नहीं करते हैं, सिर्फ आप वन लाइनर वाला ही मैगजीन फॉलो करते हैं, तो कोशिश कीजिए कि जब आपको आपके रिलेवेंट आपके काम का टॉपिक्स मिलता है तो उसको थोड़ा गूगल कर लिया कीजिए, ठीक है, कि उसी विषय पर और क्या-क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि अब तो आपको समझ में आ गया होगा इतना सब कुछ देखने के बाद कि काम का चीज़ क्या है आपका और फालतू का चीज़ क्या है। और प्लीज़ उन वो सब टाइप का करंट अफेयर से दूर रखिए रहिएगा। ये सब वन लाइनर वाला करंट अफेयर्स मैगजीन में हर कुछ कवर किया हुआ रहता है जो आपके एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट नहीं भी हो सकता है, ठीक है ना। पार्टिकुलरली जो मैं वो सब एग्जाम्पल दे रहा था, फलाने कंपनी की सीईओ कौन बन गए हैं, ठीक है ना, और ये सब इस बैंक के एमडी कौन बन गए, ये सब क्वेश्चन से दूर रहिएगा, ये सब क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, ठीक है। एक आध आ गया तो अब वो एक आध रेयर इवेंट है, ठीक है ना, वंस इन ए सेंचुरी, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ अपने काम का चीज़ ही पढ़िएगा। तो ये सब अच्छा है। बाकी आप अगर किसी कोचिंग का करंट अफेयर्स फॉलो करते हैं तो JPSC स्पेसिफिक अगर वो मटेरियल है तब तो अच्छी बात है, नहीं तो मोस्टली जो फेमस कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं वो सब यूपीएससी को ध्यान में रखकर ही काफ़ी सारा अपना बनाते हैं करंट अफेयर्स मैगजीन। तो जैसे विजन आईएएस वगैरह हो गया, वाजीराम का हो गया, दृष्टि का हो गया, अच्छा है, कोई बुराई नहीं है उसमें, बट वो सब मेंस का तैयारी करने के लिए बहुत अच्छा सोर्स है, ठीक है।
उसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। आज का हमारा एजेंडा था पीटी एग्ज़ाम के बारे में बात करना। पीटी एग्ज़ाम के लिए मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि जो ट्रेडिशनल मैगजीन्स है, प्रतियोगिता दर्पण वगैरह, वही सब ज़्यादा यूज़फुल होता है, है ना। और प्रतियोगिता दर्पण में काफ़ी सारा प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी रहता है। अब देखिएगा अगर आप पढ़े नहीं हैं तो, लेकिन अगर आप पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा काफ़ी यूज़फुल मैगजीन है वो, ठीक। तो मैगजीन्स को फॉलो करने को लेकर उम्मीद है आपका कन्फ्यूज़न क्लियर हो गया होगा। बाकी इनके अलावा भी काफ़ी सारा मैगजीन मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है ना। मैं हर बार कहता हूँ अगर कोई रिप्यूटेड मैगजीन है जिसका अच्छा खासा गुडविल है स्टूडेंट्स के बीच, मार्केट में, टीचर्स के बीच, इंस्टीट्यूट्स के बीच, तो वो आप फॉलो कीजिए, ठीक है। बस दो फॉलो कीजिएगा, है ना, कोई एक नहीं। एक से कई बार होता है ना अनसेटिस्फाइड आप रह जाइएगा और कुछ इंपॉर्टेंट पिक्चर भी बाकी रह जाता है, तो इसीलिए दो कोई भी फॉलो कीजिएगा किसी भी रिप्यूटेड ब्रांड का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा एजेंडा था कि पूरा मैगजीन को रिलेटेड, तो पूरा मैगजीन पढ़ने से रिलेटेड आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा कि मैगजीन में से आपको सॉर्ट करके पढ़ना है, ठीक है ना। हाँ, कि खास करके जो वन लाइनर वाला मैगजीन होता है उसमें आपको केयरफुल रहना है। प्रतियोगिता दर्पण वगैरह टाइप का मैगजीन जो है इस सब में आपको ज़्यादा केयरफुल नहीं भी रहेगा तो चलेगा, वो सब मैगजीन आप कवर पढ़ सकते हैं सारा, कवर कर सकते हैं सारा। बट जो वन लाइनर वाला मैगजीन होता है उसमें थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा, बहुत आ, सारा ऐसा चीज़ होगा जो आपके काम का नहीं होगा उसमें, ठीक है ना। तो बस पूरा मैगजीन पढ़ने को लेकर के यही मेरा सलाह रहेगा कि वन लाइनर वाला मैगजीन पे थोड़ा सा कंट्रोल रखिएगा और होशियारी से काम करना है वहाँ पर। और लास्ट एजेंडा, किन मंथ से करंट अफेयर्स अधिक पूछे जाते हैं, तो आई थिंक कि आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको पढ़ना है पूरे एक साल का, ठीक है। लेकिन जो पिछला एक साल में से, ठीक है ना, वो आठवें महीने से लेकर के और एग्ज़ाम के पहले का जो दूसरा महीना वाला ये जो टाइम फ्रेम है, पढ़ना है आपको इतना दूर तक, ठीक है। लेकिन ये वाला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, पिछला आठ महीना, ठीक। तो ये वाला पे ज़्यादा फोकस रखिएगा, है ना। और ये जो पेपर वन में आपका करंट अफेयर्स पूछा जाता है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंसिव रहता है, तो उसको लेकर के कोई कोताही मत बरतिएगा, ठीक है। तो आई होप कि अब करंट अफेयर्स को लेकर आपका सारा कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा, ठीक है, सोर्सेज को लेकर। तो प्लीज़ तैयारी में लग जाइए। उम्मीद है कि अब जो न्यूज़ छन कर आ रहा है सेकेंड मई वाला कि अपना एग्ज़ाम हो सकता है उस दिन कंडक्ट कराया जा सकता है, तो आपके पास काफ़ी कम समय है। तो मिसगाइड मत होइए, भ्रमित मत होइए, गुमराह मत होइए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। ओके देन, इसी नोट के साथ आज का सेशन एंड करते हैं। आ, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक पढ़ाई करते रहिए और अपना ख्याल रखिए। Okay, thank you.